आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, ये हैं तो फिल्मों की हीरोइन, लेकिन इनकी जिंदगी की कहानी किसी film से कम नहीं। इनकी कहानी में दर्द है, इमोशंस है, स्ट्रगल है और बहुत सारी हिम्मत है। अक्सर जब घर में बच्चा पैदा होता है तो परिवार वाले बच्चे को देखने हॉस्पिटल जाते हैं, उसके लिए कपड़े लेकर जाते हैं। ये जब पैदा हुई तो इनके पिता इनकी शक्ल तक नहीं देखने गए और कपड़े भी मांगे हुए पहनाने पड़े। इनके पिता ने इनकी परवरिश करने से मना कर दिया और इसी कारण माँ को पेट पालने के लिए काम करना पड़ा। जब ये छोटी थी तो माँ नहीं थी तो पड़ोसन ने इन्हें अपना दूध पिलाकर बड़ा किया। ये ठीक रहे, ये खुश रहे, ये पढ़ लिख कर कुछ बन जाए, इसके लिए इनकी माँ ने अपनी पूरी ज़िंदगी सेक्रीफाइस की और वो सेक्रीफाइस काम भी आया। आज ना सिर्फ ये एक ब्यूटी क्वीन है, सोशल एक्टिविस्ट है, बल्कि ये film इंडस्ट्री की actress भी है। बात करेंगे Commando fame actress Pooja Chopra की। Pooja Chopra की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Pooja Chopra के पैदा होते ही पिता ने कहा इसे अनाथालय भेज दो। क्यों Pooja Chopra के पिता उनसे नफरत करते थे और कैसे पूजा जो खुद हीरोइन है, उनकी लाइफ की सबसे बड़ी हीरोइन है उनकी माँ meera chopra. पूजा की ज़िंदगी के बारे में मैं आपको बताऊं उससे पहले उनकी मॉम की ज़िंदगी के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। पूजा की मदर meera chopra है, जिनकी कलकत्ता में रहने वाले एक बड़े ऑफिसर के साथ शादी हुई थी। पैसों की कमी नहीं थी, लेकिन ऑफिसर के दिमाग में सोच की कमी थी। यही कारण है कि जब इस शादी के बाद meera chopra ने पहली बार बेटी को पैदा किया तो उसके बाद से ही meera के पति उसे परेशान करने लगे, उसके साथ मारपीट करने लगे। पूजा की माँ meera को तभी लग गया था कि उन्हें घर छोड़ देना चाहिए, लेकिन ऐसे ही इंस्टेंटली वो डिसीजन नहीं लेना चाहती थी। वो इस शादी को एक और चांस देना चाहती थी, अच्छी wife बनकर। अपनी बेटी शुभ्रा को वो पाल ही रही थी और साथ में अपने पति की मदर जो कैंसर के कारण बिस्तर में थी, उनकी सेवा करती, उन्हें नहलाना धुलाना और उनका सब काम किया करती थी एक आदर्श पत्नी की तरह। उन्हें लगा कि क्या पता ये देखकर पति की सोच बदल जाएगी, लेकिन पति तो और बिगड़ गया। जो पति अब तक मारपीट करता था और बेटी पैदा करने के ताने मारता था, वो पति अब लड़कियों को घर लाने लगा था और meera के सामने ही लड़कियों के साथ फ्लर्ट करने लगा था। इसी दौरान meera जो अपनी शादी को एक और चांस देना चाहती थी, वो एक बार फिर से प्रेग्नेंट हुई। इस बार उम्मीद थी कि बेटा हो जाएगा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। जिस वक्त meera आठ महीने से प्रेग्नेंट थी, तब उनके पति ने उनके साथ ऐसी हरकत की, उन्हें लगा कि उन्हें सुसाइड कर लेना चाहिए। पति घर में एक लड़की को लेकर आया और सभी ससुराल वालों के सामने अनाउंस कर दिया कि वो उससे शादी कर रहा है। meera की लाइफ ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी थी। बहुत मुश्किल से उन्होंने ये दिन निकाले और फाइनली वो दिन आया कि अब बच्चा पैदा होने वाला है। नीरा को उम्मीद थी कि होगा बेटा और मेरी लाइफ सुधर जाएगी और पति दूसरी शादी नहीं करेगा। लेकिन इसी बीच नीरा को बेटी पैदा हो गई। ये बेटी पूजा ही थी। नीरा ने एक interview में बताया कि बच्चा पैदा होने के बाद हॉस्पिटल में उनसे मिलने ससुराल की तरफ से कोई भी नहीं आया। पिता अपनी बच्ची का मुंह देखने तक नहीं आया। बच्ची को पहनाने के लिए कपड़े भी नहीं थे। तब पास वाले बेड पर एक लेडी थी, उसने भी बच्चा पैदा किया था। उसने अपने बच्चे के कुछ कपड़े मुझे दिए थे ताकि मैं पूजा को पहना सकूं। अब हॉस्पिटल में ही ये बर्ताव था तो समझ लो कि घर जाकर क्या होगा। नीरा जब घर गई तो घर पर एक ऑप्शन दिया गया, या तो इस बच्ची को अनाथालय छोड़ दो या फिर दोनों बेटियों को लेकर घर छोड़कर निकल जाओ। नीरा अपनी बच्ची पूजा को अनाथालय नहीं भेजना चाहती थी, इसीलिए नीरा ने शुभ्रा जो उनकी बड़ी बेटी थी और पूजा जो छोटी बेटी थी, दोनों को लेकर कोलकाता वाला घर छोड़कर मुंबई आ गई। और इसके बाद पूजा के पिता ने माँ और बच्चियों को वापस घर बुलाने के बजाय दूसरी शादी कर ली और एक नई ज़िंदगी शुरू कर ली। इस नई शादी से दो बेटे हुए पिता को, तो वो पूजा, उसकी बहन और उसकी माँ को भूल चुका था। नीरा की फैमिली मुंबई में रहती थी। इनिशियली मदर और भाई ने सपोर्ट किया। इसी बीच नीरा ने ताज कोलाबा में नौकरी ढूंढ ली और यहाँ से जॉब मिल गई तो उन्होंने अपने लिए अलग घर ले लिया। बच्चियां दोनों छोटी थी और नीरा को जॉब पर जाना ज़रूरी था। पैसा इतना नहीं मिल रहा था कि बच्चियों को संभालने के लिए एक नैनी रख ले, इसीलिए पूजा और उसकी बहन को उनकी मदर घर में बंद करके बाहर से लॉक करके जाया करती थी और बच्चों को इंस्ट्रक्शन देकर जाया करती थी कि कुछ भी ज़रूरत हो तो खिड़की में से चिल्लाकर पास वाली आंटी को बुला देना। कई बार ऐसा भी हुआ कि पूजा जो कि एक महीने की थी, उसे भूख लगती थी, वो दूध के लिए रोती थी, तो पास वाली आंटी ने अपना दूध पिलाकर पूजा को बड़ा किया क्योंकि माँ जॉब किया करती थी। धीरे धीरे पूजा बड़ी हुई, पूजा स्कूल जाने लगी। स्कूल भी वॉक करके ही जाती थी। जो बस के पैसे बचते थे उससे घर चला करता था। क्योंकि पूजा की माँ बहुत मुश्किल से दोनों बच्चियों को पाल रही थी, इसलिए बच्चियों को माँ का सेक्रीफाइस भी पता था। दोनों बच्चियों ने जी तोड़ मेहनत की और पूजा अपनी क्लास में अव्वल आती थी। वो अपने स्कूल की नंबर वन स्टूडेंट थी। बचपन से जब पूजा ने अपनी मम्मी को रोते हुए, काम करते हुए और मेहनत करते हुए देखा, सोलह-सोलह घंटे जॉब करते हुए देखा और बहन को खुद को संभालते हुए देखा, तो डेफिनेटली पूजा के अंदर बचपन से ही अगर कुछ चीज़ आई तो वो सिर्फ और सिर्फ मेहनत करना और हिम्मत रखना। पूजा ने यही कुछ किया अपनी ज़िंदगी में। वो एक अव्वल स्टूडेंट तो बनी ही और आगे चलकर उन्होंने फैशन इंडस्ट्री में भी खुद से आगे बढ़कर अपना हाथ आजमाया। बिना किसी मेंटोर के पूजा ने मॉडलिंग की दुनिया में खुद को स्थापित किया। क्योंकि आप एक मॉडल हैं तो उसके लिए आपको एक पर्टिकुलर शेप मेंटेन करना है। पूजा ने अपनी जिम की फ़ीस के लिए भी और जॉब्स की और अपनी मॉडलिंग के लिए हाई हील्स खरीदने के लिए भी खुद ही पैसा इकट्ठा किया और इस तरह से वो मॉडलिंग की दुनिया में आई। और मॉडलिंग करने के बाद ईयर 2009 आया जब पूजा ने बड़ा नाम कमाया। उन्होंने मिस वर्ल्ड कॉन्टेस्ट में ब्यूटी विद अ पर्पस का खिताब जीता और इस तरह से पूजा एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बन गई और यहाँ से उनके नई करियर की शुरुआत हो गई। पूजा ने अब film इंडस्ट्री और मॉडलिंग की दुनिया में काम करना शुरू कर दिया था और अच्छा खासा पैसा कमाने लगी थी। film इंडस्ट्री में पूजा ने Commando के अलावा Aiyaary और Jahaan Chaar Yaar जैसी फिल्में भी की, लेकिन अफसोस उनका फिल्मी करियर उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया। लेकिन इससे पूजा टूटी नहीं। पूजा आज भी ग्लैमर वर्ल्ड का हिस्सा है। इसके अलावा जीवन में जो कुछ दुख उन्होंने देखा है वैसा दुख दूसरे बच्चों को ना मिले, इसीलिए वो कई सारी संस्थाओं से जुड़ी है। वो ऐसे बच्चों को पढ़ाई के लिए और उनकी ज़रूरी चीज़ों के लिए मदद करती है जो फिनेंशियली मजबूत नहीं है या जिनके माता-पिता ने उन्हें छोड़ दिया है। पूजा के अंदर अपनी माँ को लेकर और अपनी ज़िंदगी को लेकर कितना दर्द है इसका पता तब चला जब उन्होंने मिस वर्ल्ड का खिताब जीता और खिताब जीतने के बाद उन्होंने एक इमोशनल स्पीच दी जिसमें उन्होंने बताया कि कैसे पैदा होने के बाद पिता ने उनकी शक्ल तक नहीं देखी। उन्हें ये भी नहीं पता कि आज उनके पिता को ये पता होगा या नहीं कि जिस बेटी को वो मार देना चाहते थे या अनाथालय भेजना चाहते थे वो बेटी आज इस स्टेज पर खड़ी है। उनका कहना है कि मेरी माँ को 20 दिन की जब मैं थी तब घर छोड़कर बाहर निकलना पड़ा था और मुझे घर छोड़कर जॉब पर जाना पड़ता था। पूजा आज अपनी मदर से बहुत क्लोज है, वो एक अच्छी ज़िंदगी जी रही है। इसके अलावा बात करें उनकी बहन की तो एक मर्चेंट नेवी के ऑफिसर से उनकी बहन ने शादी की और वो भी सेटल्ड है। पूजा की ये कहानी बहुत दर्द, बहुत दुख से भरी है और इसमें बहुत इमोशनल है। ये कहानी है तो पूजा की, लेकिन पूजा की ये कहानी इसलिए बन पाई क्योंकि मेहनत उनकी मदर ने की। पूजा की ज़िंदगी में ऐसा क्यों हुआ, आपको क्या लगता है? किस्मत में लिखा था या फिर वो आदमी जिसने पूजा को पैदा किया वो गलत था? इसलिए कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक और कहानी के साथ।